हेलो एवरीवन, आज है सेवन्थ अगस्त और आज इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं Vedanta के बारे में। देखिए, Vedanta के शेयर में ना लगातार गिरावट देखने को मिल रही है और पिछले एक साल के सबसे लोवेस्ट प्राइस पर ये बैठ चुका है। दो सौ चालीस रुपये के आसपास ये ट्रेड कर रहा है। बातचीत करेंगे इस वीडियो में कि Vedanta में भैया लॉन्ग टर्म शॉर्ट टर्म का आउटलुक क्या हो सकता है और इस तरीके से जो गिरावट आई है तो क्या खबरें चल रही है। और एक बड़े ब्रोकरेज हाउसेस ने भैया यहाँ पर कमेंट्री भी पास करी है इस कंपनी को लेकर और डेट को लेकर भी कमेंट्री आई है। वीडियो को शुरू करो उससे पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ अभी इसे सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आगे भी बहुत सारे वीडियोस हैं जो आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेंगे। तो देखिए, Vedanta का जो शेयर है वो ट्रेड कर रहा है दो सौ चालीस रुपये पर। अगर हम बात करें पिछले एक, अगर आज की बात करें तो यहाँ पर ढाई परसेंट की गिरावट है। एक महीने में अगर आप देखोगे तो भैया चौदह परसेंट की बड़ी गिरावट है और एक्चुअली में जो गिरावट है वो पिछले एक हफ्ते में आई है। दो सौ पचहत्तर से ये गिरा है दो सौ चालीस पर पिछले एक महीने एक हफ्ते के अंदर ही। यहाँ पर बात करोगे एक साल में तो एक साल का जो सबसे लोवेस्ट प्राइस है वो अभी इसने दिखाया है, अभी दिखाया। इससे पहले अगर आप देखोगे तो दो सौ पचपन रुपये के आसपास था, तेज़ी आ गई, गिरावट आई, वापस दो सौ पचपन के करीब गया, बहुत बड़ी रफ्तार बनी, वापस लंबे समय तक ये अटका रहा था दो सौ साठ के करीब। लेकिन अभी जो खबरें आई है इनके डेट को लेकर वो कहीं ना कहीं इनके शेयर्स को कमज़ोर कर रहा है। अगर बात करें पिछले पाँच साल की तो इससे पहले भी एक बड़ी गिरावट हमने देखी थी, दो सौ तेरह रुपये का लेवल इसने छुआ, लेकिन उसके बाद बड़ी रफ्तार पकड़ी। इस बार ये नीचे की तरफ गिर रहा है। उम्मीद करते हैं कि दो सौ दस से दो सौ बीस रुपये का जो लेवल होगा वहाँ पर एक सपोर्ट इसको मिल जाए। अगर बात करें Vedanta को लेकर तो गिरावट की जो सबसे बड़ी वजह है पिछले एक हफ्ते में जो चीज़ें निकल कर आई जिसने चौदह परसेंट तक Vedanta के शेयर को गिराया, पहली वजह थी भैया प्रमोटर का स्टेक सेल करना। यहाँ पर यहाँ पर देखो प्रमोटर ने फोर पॉइंट थर्टी परसेंट का अपना स्टेक बेचा, Vedanta शेयर फोकस में आया क्योंकि प्रमोटर ने फोर पॉइंट थर्टी परसेंट का अपना स्टेक यहाँ पर बेचा है और तकरीबन तकरीबन पाँच सौ मिलियन डॉलर इन्होंने जुटाए हैं ताकि भैया जो डेट है उसको चुका पाए। और किस भाव पे बेचा तो two hundred and fifty eight rupees के भाव पर इन्होंने ये शेयर बेचा है। देखा जाए तो जिस भाव पे बेचा उससे नीचे चला गया है अभी के टाइम पर ये शेयर। और दूसरी बड़ी अपडेट आई है वो भैया एक बहुत बड़ा रेटिंग एजेंसी है एस एन पी ग्लोबल, उन्होंने इनका जो आउटलुक है वो नेगेटिव किया हुआ है इनके डेट को लेकर। यहाँ पर आप देखो जो उनका कहना क्या है कि S and P Global rating on Thursday revise the credit outlook for Vedanta Limited to negative, क्योंकि जो इंक्रीज हो रहा है इनका फंडिंग रिस्क जो है, इंक्रीज फंडिंग रिस्क यहाँ पर। Agency has affirmed the B minus rating for the company. It indicate a relatively higher credit risk. यहाँ पर स्टेटमेंट में कहा गया कि Vedanta resources weaken Access to cash flow from its operating subsidiaries at a time of challenging external financing condition has raised the refinancing risk. तो यहाँ पर डेट इनको चुकाना है, अगर आप देखो तो तीन बिलियन डॉलर का डेट इनको चुकाना है, अब से लेकर अगस्त 2024 तक इनको इतना सारा डेट चुकाना है। और Vedanta Resources is making refinancing progress but execution remain risk अभी भी है यहाँ पर। लेकिन साथ ही साथ एक बड़ी अपडेट निकल कर आई है इनको डेट को लेकर कि भैया Vedanta जो है वो कोशिश कर रहा है यहाँ पर look to refinance 3.8 billion dollar bonds. अगर ये कर लेते हैं तो सही होगा इनके लिए। यहाँ पर देखो तो अनिल अग्रवाल जो है वो कोशिश कर रहे हैं रीफाइनेंस की तकरीबन 3.8 billion dollar worth of bond की, जो मैच्योरिंग होगी 2024-2026 के दौरान with loan of extended maturities and manageable size, ये कंपनी का कहना है यहाँ पर। और देखो आने वाले दौर में ना Vedanta ने ना बहुत सारा पैसा निकाला भी है, चाहे वो Vedanta लिमिटेड के डिविडेंड्स के थ्रू हो, चाहे वो हिंदुस्तान जिंक के डिविडेंड के थ्रू हो, चाहे वो हिंदुस्तान जिंक के शेयर्स को बेचने के थ्रू हो, या फिर चाहे वो सॉरी गिरवी रखने के थ्रू हो, या फिर भैया पैसा रेस करा है इन सारी चीज़ों डेट मतलब अपनी Vedanta के शेयर्स बेचकर हो। यहाँ पर Vedanta के बारे में अगर हम बात करने जाए तो Vedanta देखा जाए तो उतना स्टेबल नहीं है ये, और इसका जो मार्केट कैप है वो अभी 91,000 करोड़ से भी ज़्यादा का है। कंपनी का जो पी रेशियो है वो साढ़े दस के करीब का है, जो कि एवरेज इंडस्ट्री से कम है, अच्छी बात है ये। इनके जो करंट असेट्स है वो भैया करंट लाइबिलिटीज से कम है, ये नेगेटिव चीज़ है। डेट ज़्यादा है यहाँ पर, हाई डेट। और देखो जब अदानी के शेयर में जब गिरावट आई थी हिंडनबर्ग की रिपोर्ट के बाद, जिसकी वजह थी कि भाई डेट ज़्यादा था इनके ऊपर, तो उसके चलते Vedanta में भी गिरावट हमें देखने को मिली थी। अगर Vedanta देखो तो भैया डिविडेंड के थ्रू इसने मालामाल बनाया ज़रूर, लेकिन मुझे लगता है कि अब आने वाले कुछ सालों में जो डिविडेंड पे आउट है वो आपको यहाँ पर कम होता नजर आ सकता है। यहाँ पर आप देखोगे तो इस साल इन्होंने बारह रुपये पचास पैसे का फरवरी में पे किया, अप्रैल में बीस रुपये पचास पैसे, उससे पहले अट्ठारह, उसके बाद अट्ठारह रुपये पचास पैसे का डिविडेंड पे आउट किया। 2022 में भैया भारी भरकम पे किए थे, तेरह रुपये, इकतीस रुपये, उन्नीस रुपये, सत्रह रुपये, तो बड़े डिविडेंड पे आउट कर चुका है ये। और एक्चुअली हुआ ये है कि Vedanta इतने हैवी डिविडेंड पे आउट इसीलिए कर रहा था क्योंकि Vedanta रिसोर्सेज के ऊपर जो इतना सारा कर्जा है वो चुकाने के लिए कर रहा था, ताकि बहुत सारा जो पैसा है, क्योंकि प्रमोटर Vedanta रिसोर्सेज ही है, तो डिविडेंड का एक बहुत बड़ा हिस्सा जो है वो आज वो जाता है प्रमोटर को, और प्रमोटर उसका इस्तेमाल कर रहा है अपने डेट को चुकाने के लिए। कई सारा डेट इन्होंने चुकाया भी है। अगर आप देखो तो पिछले एक डेढ़ पिछले एक दो साल में कंपनी ने बहुत सारा अपना डेट रिड्यूस किया है। और आगे भी देखो कंपनी का प्लान था कि भैया अपने इंटरनेशनल जिंक असेट्स के बिजनेस को अपनी ही कंपनी हिंदुस्तान जिंक को बेच दिया जाए और तीन बिलियन डॉलर वहाँ से आ जाते तो भैया सब कुछ सही हो जाए, इनके लिए कोई दिक्कत नहीं थी। लेकिन गवर्नमेंट ने ये होने नहीं दिया और हालत इनकी ख़राब हो गई। अगर बात करी जाए कंपनी के फाइनेंशियल्स की तो यहाँ पर जून क्वार्टर के आप नंबर्स जो दे, देखो मतलब देखोगे तो ख़राब है ये। तैंतीस हज़ार सात सौ तैंतीस करोड़ के इनके रेवेन्यू रहे, जो कि पिछले चार क्वार्टर के मुकाबले कम है। अगर बात करें इनके प्रॉफिट्स की तो प्रॉफिट दो हज़ार छः सौ चालीस करोड़ रहे, जो कि ठीक है, लेकिन जिस तरीके से हैवी डिविडेंड पे आउट हो रहा है उसको अगर देखा जाए तो इनको और ज़्यादा पैसा कमाना पड़ेगा, क्योंकि इससे पहले क्वार्टर में 1880 करोड़ का अब इनका प्रॉफिट था, उससे पहले 2465 करोड़ था, जबकि पिछले साल कंपनी जो है ना वो क्वार्टरली पाँच पाँच हज़ार करोड़ तक के प्रॉफिट कर रही थी। तो भैया और ज़्यादा इनको कमाना पड़ेगा। जहाँ तक बात करें हम शेयर होल्डिंग की, तो देखिए प्रमोटर के पास अभी जो होल्डिंग है वो देखने को मिल रही है 68.11% की, और दिसंबर से अब तक प्रमोटर ने होल्डिंग बेची भी है और सब कुछ इनका गिरवी भी है। और प्रमोटर की अभी जब नेक्स्ट क्वार्टर की अपडेट आएगी तो प्रमोटर ने ऑलरेडी 4.30% का स्टेक बेचा है, तब और अपनी क्वांटिटी कम होती यहाँ पर नजर आ सकती है उनकी। जहाँ तक पब्लिक की बात करें तो 14.36% की क्वांटिटी है, एफ आई के पास 7.48% की क्वांटिटी है। म्यूचुअल फंड्स लगातार बिकवाली कर रहे हैं, 1.19 से 0.45 फिर 0.25। इंश्योरेंस ठीक है, कोई ज़्यादा बड़ी बिकवाली नहीं करी है, 9.73% की अभी भी बहुत बड़ी होल्डिंग इंश्योरेंस कंपनी जो है वो लेकर बैठी हुई है। देखिए Vedanta देखा जाए तो कंपनी ख़राब नहीं है, लेकिन जिस तरीके से डेट में ये अटकी हुई है, अगर सक्सेसफुली पैसा रेज कर लेती है तो कोई दिक्कत नहीं होगी, लेकिन अगर नहीं कर पाती है तो दिक्कत इनको हो सकती है। और जब तक अभी नेगेटिव चीज़, चीज़ें चल रही है तब तक थोड़ा बहुत प्रॉब्लम में ये रहेगा। मुझे लगता है कि 240 रुपये का शेयर है, शायद इसको 210 से 220 रुपये के आसपास एक सपोर्ट मिलना चाहिए और वहाँ पर शायद बाइंग जो है वो शायद लौटते हुए आपको नजर आ सकती है। हालांकि फिर भी कंपनी को भाई अपने डेट को लगातार कम करना पड़ेगा और उसके लिए देखो कंपनी क्या करती है। उम्मीद करते हैं कि ये चीज़ें जल्दी से शॉर्ट आउट हो जाए। इसके अलावा एनालिसिस के लिए जिस पोर्टल का मैं इस्तेमाल कर रहा हूँ Trade Brains, अगर आप भी इसको यूज़ करना चाहते हैं तो लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। और अगर आप मेरा Coupon Code HSA20 का इस्तेमाल करोगे तो आपको 20% का डिस्काउंट भी यहाँ पर मिल जाएगा। कई सारे बेहतरीन फीचर्स हैं जहाँ पर आप एक क्लिक में फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग पेनी स्टॉक को ढूंढोगे, उसके अलावा जो बड़े-बड़े इन्वेस्टर्स हैं वो क्या खरीद रहे हैं उनका पूरा पोर्टफोलियो आपको यहाँ पर मिल जाएगा, वो भी क्वार्टर ऑन क्वार्टर अपडेट के साथ। इनके पोर्टफोलियो में कई बार आपको ऐसे भी शेयर्स मिलेंगे जिसका नाम तक आपने सुना नहीं होगा। और जाइए, लिंक डिस्क्रिप्शन में है और इसका फ़ायदा उठाइए। वीडियो को यहीं पे एंड करूंगा। पसंद आया हो तो लाइक करो, शेयर करें। चैनल पर अगर पहली बार हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। और Vedanta के बारे में आप क्या सोचते हैं वो भी आप मुझे कमेंट में लिख के बता सकते हैं। Thank you.